किसी व्यक्ति को अपने मन की बात रखने पर भी हम और आप उसका सामाजिक ट्राइल करेंगे तो मेरा ये मानना है कि हम और आप स्वतंतरता का मतलब ही होता है कि हम और आप को अस्फल होने का भी अधिकार हो और अपने मन की बात को निर्भीकता पूर्वक अपने लोगों के साथ साजा करने का भी अधिकार तो अगर उसके उपर हम प्रतिग्रिया हैं, क्रिया हैं और एक किसम का ट्राइल चलू कर देंगे मुझे लगता है कि इन सब चीजों से कहीं लगे हमें विचार करना चाहिए कि अगर हमारे ही घर में रहने वाला भाई या हमारे ही घर में रहने वाला हमारा सदस्क अगर कोई एक किस्म की प्रतिग्रिया दे रहा है तो उस प्रतिग्रिया के उपर हमें विचार करना चाहिए क्यों? क्योंकि ultimately स्वतंतरता का मतलबी होता है सहस्ता और सहस्ता का मतलबी होता है सौजन्यता और सोजनिता का मतलब ही होता है संस्कृति या संब्रिधि तो उस दिश्टिकोंड से अगर हम और आप देखना शुरू करें कि नजर को बदल दो, नजारा बदल जाता है, सोच को बदल दो, सितारा बदल जाता है और कश्टि बदलने की जरूरत नहीं, दिशा को बदल दो, कि नजरा बदल जाता है